दोस्तों, आज बात करते हैं Kayla Harrison के बारे में, जिनकी अभी अभी उनकी लास्ट फाइट हुई है पीएफएल के अंदर, और ये उनकी लास्ट फाइट थी as per her contract with PFL. और इस लास्ट फाइट जो कि वो जीत गई, इस विन के बाद उनका रिकॉर्ड हो गया है अब ट्वेल्व एंड ओ, यानी कि twelve wins zero losses. Now हम ये बात, हम ये वीडियो इसलिए बना रहे हैं because Kayla Harrison इस टाइम पे एक ऐसे पॉइंट पे पहुंच गई हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा पॉसिबल है कि UFC अब उन्हें हायर करेंगी। Now ideally जो UFC है वो तब हायर करती है बाकी चैम्पियंस को या फॉर्म या चैम्पियंस जो कि दूसरी कंपनी में हैं, जब या तो बहुत ज़्यादा फेमस हों या फिर ये पॉसिबल हो कि वो यहाँ पे आके कुछ कर सकते हों। यहाँ पे दोनों चीज़ें हैं। Kayla Harrison is famous, she has represented US in Olympics, उनके पास दो गोल्ड मेडल हैं जूडो में। तो काइंड ऑफ लाइक रोंडा राउजी मुझे फीलिंग आती है जब भी उनके बारे में हम बात करते हैं, because she is that dominating. Ronda भी obviously she was in judo, और यहाँ पे कायला भी ऑब्वियसली उनके पास तो दो मेडल भी हैं, ओलंपिक गोल्ड मेडल है उनके पास हैं। और अब बारह फाइट के बाद in MMA this is the perfect time. यहाँ पे इशू ये है कि Kayla Harrison को बहुत ज़्यादा पैसा पे कर रही है पीएफएल। अब पीएफएल का एक अलग मॉडल है, उनके अलग रूल्स भी हैं, और वहाँ पे एक होता है टूर्नामेंट जहाँ पे हर साल एक you know एक विनर निकलता है हर डिवीज़न में और कुछ इस तरीके से। और वहाँ पे Kayla Harrison लगातार दो बार वो जीत चुकी हैं और उनके पास वन मिलियन डॉलर वो लगातार दो बार वो जीत चुकी हैं। और ये बहुत बड़ी रकम है एक ऐसे फाइटर के लिए जो कि फ़ाइट नहीं कर रहा UFC के लिए। यानी कि MMA कंपनियाँ पैसा दे सकती हैं और पीएफएल है उनके पास जो मॉडल उनका है वो पे कर रही हैं कायला को, और ऑब्वियसली वो ट्राई करेंगे कि शायद कायला नहीं जाए छोड़ के उनकी कंपनी को, वहीं पे फाइट करती रहें। But at the same time I think लोग तब ज़्यादा जानेंगे उनको जब वो फाइट करेंगी या तो UFC में या फिर किसी और बड़ी कंपनी में भी एटलीस्ट BELLATOR। और I feel कि यहाँ पे शायद यही एक पूरा पॉइंट है कि क्या UFC उन्हें इतना पैसा देने को रेडी रहेंगी। डेना वाइट ने से ये सवाल जब पूछा गया तो उन्होंने कहा था कि अगर मैं होता कायला तो मैं पीएफएल में ही फाइट करता रहता, वहाँ पे उन्हें अच्छा पैसा मिल रहा है and she is winning, she is beating people, so I think she should stay in PFL. तो ये शायद एक marketing kind of a thing है कि उन पर वो बना रहे हैं प्रेशर कि हमें आपकी ज़रूरत नहीं है, आप आपको आना है तो या मे बी, बट हम इतना पैसा आपको नहीं देंगे। बट हमारे पास यहाँ पे एक बहुत ही अच्छी फाइट है UFC में जो उनका वेट कर रही है, वो है Amanda Nunes. Now this is no secret कि इस टाइम पे अमांडा के पास कोई बड़ा अपोनेंट नहीं है। Entire division she has cleaned up.
There is no वे कि यहाँ पे कोई एक नया नाम इतनी जल्दी आगे बढ़ के आएगा, उनसे फाइट करेगा। There is no way. Kayla is that name. Kayla है वो फाइटर जिनको अगर UFC लेके आती है तो ये जो फाइट है ये पॉसिबल है। और सबसे इंटरेस्टिंग बात तो ये है कि कायला और अमांडा दोनों ही सेम जिम यानी कि ए टी टी में ट्रेन करती हैं। So yeah there is a bit of history, but I don't think कि वो इस फाइट के लिए मना कर-, करेंगी। बट ये बात साफ है कि अगर वो यहाँ पे आती हैं तो डेफिनेटली जो एंड गोल होगा वो होगा फाइट करना विद अमांडा नूनेस। और I think जिस हिसाब से अभी जो चल रहा है, I don't think Amanda हमारे पास बहुत टाइम, लंबे टाइम तक रहेंगी, दो साल बाद, तीन साल बाद, I don't think so, because उनके पास कुछ खास करने को है नहीं। There are no not many fights apart from Shevchenko fight जो कि पॉसिबल है for Amanda. So I think ये एक परफेक्ट टाइमिंग है। अगर वो जाती है इवन BELLATOR तो वहाँ उनके पास से एक ही बड़ी फाइट है और वो है ऑब्वियसली क्रिस साइबॉर्ग। तो यस, अगर BELLATOR उनको इंटरेस्ट, BELLATOR उनको ढंग से पैसा पे करती है और वो राज़ी हो जाती हैं तो she will go there and she will fight obviously Cris Cyborg. अगर वो यहाँ पे आती है in UFC, then she will fight Amanda Nunes. And I, I feel कि यही यहाँ पे पूरा एक पॉइंट है कि क्या UFC चाहती है कि इससे पहले कि अमांडा जाए छोड़ के UFC, हमारे पास एटलीस्ट एक बड़ा नाम हो जो कि फेदरवेट डिवीजन में फाइट कर सके। ध्यान रहे अभी भी फाइट कर रही हैं Kayla in 155 pound division यानी कि light weight division, so she has to drop down to 145 जहाँ पे फाइट करती हैं Amanda. She is a big girl, she is a really big girl. और, uh, I think UFC को ऐसा करना चाहिए, uh, इससे पहले कि you know ये जो चांस है ये मिस हो जाए। दोस्तों, what do you think, क्या यहाँ पे आएंगी फाइट करने के लिए Kayla Harrison? I think she should. And I think जो ये वीडियो का जो नाम बनाया है मैंने, will she come to UFC, होना चाहिए क्या UFC उनको हायर करेगी, because I think UFC definitely चाहती होगी वो उन्हें हायर करे, बट क्या वो इतना पैसा उनको दे पाएगी इस टाइम पे। दोस्तों, ये था हमारा वीडियो ऑन Kayla Harrison. मिलते हैं नेक्स्ट टाइम।